नमस्कार दोस्तों, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये कमेंट किया था कि सर एक डिटेल्ड सिलेबस पर वीडियो बना दीजिए रेलवे के एएलपी को लेकर, स्पेशली मैथ्स और रीजनिंग को लेकर कौन से टॉपिक्स पढ़ना है, साइंस भी मैंने इसमें कवर किया है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको टॉपिक वाइज सारी चीजें बताऊंगा कि मैथ्स में क्या पढ़ना है आपको, रीजनिंग में क्या पढ़ना है, किस टॉपिक से कितने सवाल पिछले वर्षों में आए हैं, कौन से इंपॉर्टेंट है, सारी चीजें मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, आपके लिए ये बहुत काम का होगा और आपकी तैयारी में बहुत हेल्प करेगा। क्योंकि पढ़ना तो बहुत कुछ है लेकिन कम समय में, और अगर हमें अच्छा पढ़ना है, सटीक पढ़ना है, और जब हमारे सामने 40 चैप्टर्स हो तो आप 40 के 40 चैप्टर तो एक साथ पढ़ोगे नहीं। पहले क्या पढ़ना है ये इंपॉर्टेंट होता है, पहले से क्या अच्छा करके रखें ये इंपॉर्टेंट होता है। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरी चीजें बताऊंगा कि हम क्या करने वाले हैं, है ना। मैंने इसके पहले एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं मैं, जिसमें मैंने डिटेल में एज, क्वालिफिकेशन, सिलेबस, एग्जाम का पैटर्न, फिजिकल, मतलब हर चीज, सीबीटी 1, सीबीटी 2, सीबीएटी, क्या क्वालिफाइंग है, कितने नंबर, कितनी नेगेटिव मार्किंग, पूरा डिटेल वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो जरूर देख लीजिएगा, और अगर लिंक नहीं मिल रही है तो इस वीडियो में मैं डलवा दूंगा नीचे, तो आप उससे उस वीडियो को एक बार पूरा देख लेना। 10 से 15 मिनट का वीडियो है लेकिन पूरे प्रश्नों का जवाब आपको मिल जाएगा। बस सिलेबस मैंने उसमें डिस्कस नहीं किया था, वो सिलेबस आपको इस वीडियो में डिटेल में मिलेगा। देखिए, हम जानते हैं कि टोटल 5 स्टेजेस यहाँ पे होनी है। सबसे पहले सीबीटी 1 होना है, ठीक है। सीबीटी 1 के बाद सीबीटी 2 होगा, फिर इस सीबीटी 2 के अंदर भी दो पार्ट होते हैं, एक पार्ट ए और एक पार्ट बी। इसके बाद आपका कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट है, तीसरा फेज है जिसको हम साइको टेस्ट कहते हैं। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और इसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन रहेगा। तो ऐसे 5 फेज में आपका पूरा एग्जाम होना है और ज्वाइनिंग आपको मिलनी है, है ना। फिर मैंने आपको यह भी बताया था कि जो फर्स्ट स्टेज है इसमें 75 क्वेश्चंस रहेंगे, 60 मिनट्स का आपके पास टाइम रहेगा और ये पेपर क्वालिफाइंग है, इसको आपको केवल क्वालिफाई करना है। जो सेकंड स्टेज में आपका सीबीटी रहेगा, इसमें पार्ट ए जो है इसके आपको मार्क्स मिलेंगे, मतलब मेरिट लिस्ट इसके आधार पे तय होगी। तो इसमें 100 क्वेश्चंस रहेंगे, 90 मिनट का आपके पास टाइम रहना है। और इसी का जो पार्ट बी है, अगेन ये टेक्निकल पेपर रहेगा और ये क्वालिफाइंग रहेगा। इसके आपके 75 क्वेश्चंस हैं और 60 मिनट का समय आपको इसमें मिलने वाला है। <clears throat> क्या क्या पूछा जाएगा वो भी मैं बता देता हूं। तो हम अगर सीबीटी 1 इस क्वालिफाइंग वाले पेपर की बात करें जिसमें 75 क्वेश्चंस आने हैं और आपके पास 1 घंटे का समय रहेगा, इसमें 4 विषय रहेंगे, मैथ्स, रीजनिंग, साइंस और जीएस। जीएस मतलब करंट अफेयर, जनरल अवेयरनेस, सब कुछ इसके अंदर आपको मिल जाएगा। तो जीएस मतलब इसका मतलब ये भी होगा कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, है ना, साइंस अलग से ही, physics, chemistry, bio, current affairs, static GK सब इसमें आ जाएगा। 75 क्वेश्चंस यहाँ पे रहने वाले हैं। इसके बाद सीबीटी 2 का देख लीजिए।
इसमें आपके पास टोटल, जैसा मैंने कहा, दो पार्ट हैं। तो जो पार्ट ए है इसमें आपके 100 क्वेश्चंस रहेंगे, डेढ़ घंटे 90 मिनट का समय रहेगा। इसमें भी आपके विषय सेम रहने वाले हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज है। इसके बाद अगर सेकंड बात करें पार्ट बी की, तो पार्ट बी आपका टेक्निकल पेपर रहेगा जिसमें आपके टेक्निकल क्वेश्चंस रहेंगे जो आपकी फील्ड रही है उससे जुड़े हुए, और इसके 75 क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। और इस वीडियो की मैं बात कर रहा था, आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो आपको ये वीडियो मिलेगा RRB ALP, और लगभग 16 मिनट का वीडियो है और इसमें मैंने सारी इंफॉर्मेशन बहुत सिस्टमेटिक तरीके से दी हुई है। इन सब चीजों को भी इसमें काफी डिटेल में समझाया हुआ है। तो उस वीडियो में जो जो मैं बता चुका हूं उसकी बात हम यहां नहीं करेंगे क्योंकि हम आज सिलेबस की मेन बात करने वाले हैं। तो आइए उसकी हम शुरुआत करते हैं। देखिए, साइंस में आपको पता है कि साइंस में क्या क्या आता है। तो साइंस में पहला है फिजिक्स। तो आप स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा कि आपको साइंस में क्या क्या पढ़ना है। तो फिजिक्स के अंतर्गत क्या क्या टॉपिक्स हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखिए, सिलेबस बहुत बड़ा है, चैप्टर्स बहुत सारे हैं, पर इंपॉर्टेंट क्या है मैं केवल वो बता रहा हूं। हम इस बात को पहले क्लियर कर लें कि जो मैं बता रहा हूं सिर्फ यही नहीं आएगा। मान लीजिए कि फिजिक्स में 15 टॉपिक्स होते हैं, ठीक है, लेकिन सवाल तो 5 से 7 ही आएंगे, हर चैप्टर से तो हर सवाल आना नहीं है। आपको पढ़ना सब कुछ है, लेकिन मैं आपकी बस ये मदद कर रहा हूं कि पहले क्या पढ़ना है या इंपॉर्टेंट क्या है। उन टॉपिक्स को तो पढ़ना ही है जिनसे सवाल आएंगे ही आएंगे, मैं उनकी बात कर रहा हूं, है ना। लेकिन पढ़ना सब कुछ है, क्योंकि अगर ऐसा ही हो जाए कि बस दो चार चैप्टर्स पढ़ के ही सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे तो पेपर निकालना बहुत इजी होता। हम ये समझ रहे हैं कि पहले क्या पढ़ना है और सबसे पहले इंपॉर्टेंट चैप्टर जो कवर करने वो कौन से रहेंगे। लेकिन मैं फिर क्लियर कर रहा हूं कि पढ़ना सब कुछ है, पर इंपॉर्टेंट क्या है और पहले क्या पढ़ना है, शुरू क्या करना है, मैं आपको वो बता रहा हूं कि जिनसे प्रश्न बनते ही बनते हैं, लेकिन सवाल तो कहीं से भी आ सकता है, ये भी हमें ध्यान रखना है। इसके बाद बायोलॉजी केमिस्ट्री देखें तो केमिस्ट्री में आपको क्या क्या पढ़ना है यहाँ पे आप पढ़ लीजिए, 5 से 8 सवाल आपको देखने को मिलेंगे। बायोलॉजी में आपके क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो आपको मैंने बताया। एनवायरमेंट भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, 1 से 2 सवाल आपको एनवायरमेंट के भी देखने को मिलने वाले हैं। इसके अलावा जनरल अवेयरनेस की बात करें तो इसके अंदर सब कुछ आ जाएगा, मतलब आपका इतिहास, भूगोल, संविधान, करंट अफेयर्स, इकोनॉमिक्स, ये सब इसके अंतर्गत आएगा। लगभग 10 सवाल जो है आपके इससे बनने वाले हैं, ठीक है। चलिए अब इसके बाद हम बात करते हैं मैथ्स की। तो मैथ्स में आपको क्या-क्या पढ़ना है तो देखिए <clears throat> number system, simplification, number system के लगभग एक या दो ही सवाल आते हैं, सिंप्लीफिकेशन थोड़ा ज्यादा आता है। डेसिमल और फ्रैक्शन, दशमलव और भिन्न, महत्तम समापवर्तक, लघुत्तम समापवर्तक यानी एलसीएम एचसीएफ हो गया आपका। फिर अनुपात और समानुपात, रेशियो एंड प्रोपोर्शन, साझेदारी, प्रतिशतता यानी परसेंटेज, लाभ हानि, प्रॉफिट एंड लॉस, बीज गणित यानी एल्जेब्रा, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज के एक से दो सवाल, ज्यामिति, त्रिकोणमिति, ट्रिग्नोमेट्री, हाइट एंड डिस्टेंस, ठीक है, औसत यानी एवरेज, समय दूरी, समय और दूरी हो गया यहाँ पर, और समय और कार्य हो गया, डीआई क्षेत्रफल यानी मेंसुरेशन, क्षेत्रमिति, टू डी एंड थ्री ठीक है, सांख्यिकी, नल टंकी, पाइप एंड सिस्टर्न, वर्गमूल, स्क्वायर रूट यानी सिंप्लीफिकेशन का ही पार्ट हो जाएगा, आयु, बहुपद और समीकरण के एक से तीन सवाल और विविध एक से दो सवाल। मतलब आप समझिए कि लगभग सारे चैप्टर्स आपको पढ़ना है। आप एक बात और क्लियर रहे कि अरिथमेटिक ज्यादा आएगा, एडवांस के क्वेश्चंस कम आएंगे। देखो पढ़ना सब पड़ेगा, ज्योमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री ये सब पढ़ने पड़ेंगे, लेकिन इनके सवाल कम आएंगे, एक दो चार सवाल आएंगे, बाकी मैक्सिमम पोर्शन जो अरिथमेटिक का आएगा। पर पढ़ना तो आपको पड़ेगा, क्योंकि दो सवाल आए, चार आए, पांच आए, इंपॉर्टेंट तो है, मायने तो वो रखेगा। पर एडवांस से जो डरते हैं बहुत सारे बच्चे, तो एडवांस में दो बातें याद रखें। पहला तो बहुत हाई लेवल नहीं आता है और एडवांस के हर चैप्टर्स नहीं आते, जो मेन चैप्टर्स हैं वही आएंगे, सवाल इजी आएंगे, पर अरिथमेटिक का ज्यादा रोल रहेगा, ये ध्यान रखें। और ये हमारी टीम ने बहुत रिसर्च करके, बहुत सारे पेपर्स पलटा के ये सारा कंक्लूजन आपके सामने निकाला है कि किससे कितने सवाल आते हैं, मतलब कितने घंटों की मेहनत लगी है। और मुझे बताने में, बोलने में और आपको देखने में दो या चार मिनट लग रहे हैं, लेकिन इसके पीछे कितने दिन और कितने घंटे हमारे लगे हैं ये हम ही जानते हैं, है ना। तो आपको एकदम रेडीमेड, एकदम निचोड़ मिल रहा है, तो इसका फायदा उठाइएगा आप। इसके बाद रीजनिंग पर आपको मैं लेकर चलता हूं। तो रीजनिंग की अगर हम बात करें तो अल्फाबेट, कोडिंग डिकोडिंग, एनालॉजी, वर्गीकरण, श्रृंखला, न्याय वाक्य यानी सिलोलिज्म जिसको बोलते हैं, डायरेक्शन डिस्टेंस, दिशा दूरी, रक्त संबंध, कैलेंडर, वेन आरेख, गणितीय संक्रिया, जबलिंग, दर्पण छवि, कागज, पेपर कटिंग फोल्डिंग, आकृति की गिनती, गैर मौखिक श्रृंखला, अशाब्दिक वर्गीकरण, सन्निहित आकृति, आकृति को गिनना, कंप्लीशन ऑफ फिगर, कथन निष्कर्ष, कथन तर्क, पूर्व धारणा वाले जो सवाल हैं, डेटा सफिशिएंसी, घड़ी, मैट्रिक्स और विविध। तो सबके आगे लिखा हुआ है, आप वीडियो को रोक के आराम से पढ़ लीजिएगा कहां पे कितने सवाल आने हैं, कौन से इंपॉर्टेंट है, कौन से नहीं है। मैं आपको एक चीज और बता दूं कि अगर आपको मैथ्स रीजनिंग अच्छा करना है तो आप पर्टिकुलर मुझसे अगर आपको मैथ्स रीजनिंग पढ़ना है तो मेरी मैथ्स और रीजनिंग की किताबें भी उपलब्ध है जो आपको बहुत हेल्प करेगी इस परीक्षा में। और मैथ्स रीजनिंग के ऑनलाइन कोर्सेज भी उपलब्ध हैं जिनकी फीस मुश्किल से अगर रीजनिंग का देखोगे तो तीन सौ चार सौ रुपए में आपको पूरा रीजनिंग पढ़ने को मिल जाएगा। मैथ्स आपके लिए उपलब्ध है जो शायद आठ सौ नौ सौ रुपए में है। तो आप मुझसे पर्टिकुलर मैथ्स या रीजनिंग भी पढ़ना चाहें तो विनर्स के एप्लीकेशन पर उपलब्ध है। किताबें आपको चाहिए तो वो भी घर बैठे आप ऑनलाइन ऑर्डर करके बुला सकते हो। प्रॉपर क्यूआर कोड्स की टेक्नोलॉजी किताबों में कि आप स्कैन करोगे प्रॉपर वीडियोस चलेंगे, इस लेवल की किताबें हमने बना के रखी हैं, आप वो भी ले सकते हो। और आप चाहते हो कि पूरा कोर्स मिल जाए तो वो भी विनर्स के एप्लीकेशन पर उपलब्ध है, उसकी जानकारी मैं आगे आपको दूंगा।
ठीक है, तो मैंने आपको मेन मेन टॉपिक्स बता दिए हैं कि क्या इंपॉर्टेंट है, और मैं फिर क्लियर कर रहा हूं कि लगभग आपको सारे चैप्टर्स पढ़ने पड़ेंगे, पर आपको इस वीडियो से यह हेल्प हो जाएगी कि हमें कौन से चैप्टर शुरुआत में पढ़ने और किनको भी छोड़कर चलना है, है ना। गणित की बात करें तो मैंने आपसे कहा कि अरिथमेटिक पे ज्यादा ध्यान दीजिए, एडवांस पे थोड़ा बाद में आप काम कर लीजिएगा, पर एडवांस के भी जो मेन मेन दो चार टॉपिक्स हैं वो पढ़ने हैं। रीजनिंग में मुझे नहीं लगता है कि बहुत ज्यादा दिक्कत आती होगी, क्योंकि रीजनिंग सभी से बन जाती है, है ना। तो रीजनिंग तो वैसे भी कोई हाई लेवल एडवांस लेवल होता नहीं, हर चैप्टर इंटरेस्टिंग है, हर चैप्टर एक या दो दिन में आप पढ़ोगे सीख जाओगे। तो रीजनिंग में तो आप पूरे मार्क्स ला सकते हो, मैथ्स में भी आप अच्छी मेहनत करो तो आप अच्छे से पूरा ला सकते हो। बस बेसिक अच्छे से पढ़ना है, किसी भी चैप्टर का बेसिक अच्छे से पढ़िए, सिस्टमेटिक उसको आप कवर करिए, आपसे चीजें बहुत अच्छे ढंग से उसमें बनेंगी। रीजनिंग में, मैथ्स में, जीएस में, साइंस में सारी चीजें मैंने आपको बताई। अभी भी अगर आपका कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल मैं आपको एक जानकारी और दे दूं, एक फरवरी से हमारा नया बैच आ रहा है RRB ALP का विनर्स एप्लीकेशन पर, जिसमें हम आपको सारे विषय पढ़ाएंगे। फीस ओनली 499 है। इसमें नोट्स, मटेरियल सब चीजें इंक्लूड हैं जो आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में मिलेंगी, लाइव क्लासेस मिलेंगी, बाद में आप रिकॉर्डेड देख सकते हो, सारी सुविधाएं आपको मिल रही है ओनली 499 में। एक फरवरी से नया बैच इसका लाइव फ्रेश स्टार्ट हो रहा है। नॉन टेक्निकल ये रहेगा, टेक्निकल क्योंकि बहुत बड़ा सिलेबस है वो इतने कम समय में या फिलहाल कवर कराना संभव नहीं है, लेकिन maths, reasoning, science, GA, GS सब कुछ इसमें हम आपको पूरा बहुत अच्छे टीचर से पढ़वाने वाले हैं। आपको पता है कि हमारी बहुत बड़ी फैकल्टीज की एक टीम है जो सब अपने अपने विषय के एक्सपर्ट हैं। मतलब यहाँ ऐसा भी नहीं होता है कि जैसे जीएस है तो एक ही व्यक्ति फिजिक्स के, एक ही व्यक्ति पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी पढ़ा रहा है। हर विषय का एक सेपरेट टीचर है। पॉलिटी तो अलग टीचर, ज्योग्राफी तो अलग टीचर, हिस्ट्री तो अलग टीचर, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, हर विषय के लिए हमारे पास एक्सपर्ट टीचर्स हैं जो आपको शानदार तरीके से पढ़ाएंगे। इसलिए हम हर विषय के लिए वन टीचर वन सब्जेक्ट की पॉलिसी पर चलते हैं। और ये हमारी सारी किताबें हैं मैथ्स की, Hindi medium, English medium, reasoning और स्टेटिक जीके की। आपके पास ये किताब तो होनी चाहिए। इसकी प्राइस ओनली 99 है और 99 में आपको घर बैठे ये किताब मिल जाएगी, है ना। और सभी किताबों के प्राइस काफी कम है। तो ये किताबें आप विनर्स की पब्लिकेशंस ऐप से ऑर्डर कर सकते हो। मैं आपको बता देता हूं, अगर आपको कोर्स लेना है तो WiNNERS Institute ऐप, और अगर आपको किताबें खरीदनी है तो विनर्स पब्लिकेशंस ऐप। इससे आप किताबें ऑर्डर कर सकते हो। आप भारत में कहीं भी रह रहे हो, घर बैठे आपको किताब मिल जाएगी। और आप भारत में कहीं भी हो, घर बैठे अगर अच्छे से पढ़ाई करनी है तो आप WiNNERS Institute ऐप पर कोर्स लेकर शानदार तरीके से घर बैठे पढ़ाई कर सकते हैं।
तो मुझे उम्मीद है कि आपको सिलेबस, टॉपिक सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। इसके पहले जितने डाउट्स थे वो मैंने लास्ट वीडियो में क्लियर कर दिए हैं। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है, कोई ऐसे प्रश्न है जिनका जवाब आपको नहीं मिल पा रहा है, कमेंट करिए, अगला वीडियो में लेकर आऊंगा और आपको उन चीजों की जानकारी भी दे दूंगा। सो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद लास्ट तक बने रहने के लिए। जय हिंद, खुश रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए। Take care.